सेहत से जुड़े हर अच्छे बुरे फैसले इंसान की बायोलाजिकल उम्र को लंबा या छोटा करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। हम क्या खाते हैं, कितना खाते हैं, हमारा मूड, पुसनालिटी, हर एक चीज का हमारी उम्र के साथ सीधा कनेक्शन होता है। मैमोरी से जुड़े दिकत, जुरियां, कमजोर मास पेशियां, खराब तचा और ठकावट से सभी एजिंग की लेक्षन हैं। रोजमर्रा की कई बुरी आदिते इन सब के लिए जिम्मेदार हो सकती हैं। आए आज आज आपको ऐसी दस बुरी आदोतों के बारे में बताते हैं जो एजिंग को बढ़ावा दे रही हैं। दिन भर बैठे रहना एक गतिहीन जीवन शैली एजिंग की समस्या को ट्रिगर करती है। दिन भर कुर्सी पर बैठे रहना भी इनसानों के लिए खतरनाक है। इस से क्रोनिक डिजीज का जोखिन बढ़ाने से लेकर कोविड, कैंसर, हाइड ब्लड प्रेशर, मोटापा, डिप्रेशन और इंजाइटी से मौत की संभावनाएं बढ़ती हैं। ये बुरी आदत इनसान को तेजी से बुढ़ापे की ओर धकेल रही है। अनहेल्डी फूड इनसान की जीवन रिखा को कम करने में अनहेल्डी फूड का भी बढ़ा रोल है। हाइ सचुरेटड वाला फूड, बैट कलिस्ट्रॉल, शुगर और सोडियम शरीर में इंफलमेशन को बढ़ाने का एकाम करते हैं। एक्सपर्ट कहते हैं कि अनहेल्डी चीजे खाने से इनसान की उम्र तेजी से बढ़ती है, इसलिए बाजार में बिकने वाले अनहेल्डी फूड से सख्त परहेज करें। हसने से परहेज। अगर आप लंबे समय से हसे नहीं हैं तो जल्द ही कॉमेडी शो या फिल्मे देखना शुरू कर दीजे। हसने में कंजूसी दिखाने से इस्ट्रेस लेवल बढ़ता है जो हमारे बॉडी सेल्स की फाइटिन इंफेक्शन के पैसिटी को प्रभावित कर सकता है। हसने से शरीर में अच्छा फील कराने वाले हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो हमें तंदरुस्त और सिहतमन बनाए रखते हैं। घर में कैद रहना जब से करोना की महमारी आई है हर किसी ने घर में कैद रहने की आद़ डाल ली है। लेकिन ऐसा करना हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। इसलिए तुरंद रनिंग शूस पहने और बाहर घूमने टहलने की तैयारी करें। घर में कैद रहने से हमारी मांसिक सेहत पर भी बुरा असर पड़ता है और एजिंग प्रॉसेस भी तेज होता है। ज्यादा स्क्रीन टाइम आपके लापटॉप या स्मार्ट फून से निकलने वाली रोशनी भी एजिंग प्रॉसेस को प्रमोट करने का काम करती है। इसलिए जवान रहने के लिए अच्छी नीद लेना भी बहुत जरूरी होता है। देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।